स्वागत है आप सभी लोगों का News Nation Sports में। मैं हूं आपके साथ श्रद्धा पांडे। आज होपफुली इंडिया और श्रीलंका के बीच का जो स्क्वाड है, यानी श्रीलंका का इंडिया के श्रीलंका के खिलाफ इंडिया का जो स्क्वाड है उसका ऐलान हो जाएगा। अब इस स्क्वाड में क्या कुछ चेंजेस होंगे, क्या कुछ चेंजेस नहीं होंगे, ये आपको आने वाले टाइम में पता लग जाएगा। लेकिन उससे पहले बहुत बड़ी अपडेट सामने जो निकल कर ये आई है कि भाई सूर्यकुमार यादव को शायद कप्तान बनाया जा सकता है 2026 वर्ल्ड कप तक, यानी वर्ल्ड कप तक सूर्यकुमार यादव ही कप्तानी करते हुए नजर आएंगे। अब सवाल यहां पर यह है कि हार्दिक पांड्या का पत्ता इतना जल्दी क्यों कट गया। दरअसल Hardik Pandya scheme of things में थे, हार्दिक पांड्या को पता था उनको ही कप्तानी दी जाएगी। आईपीएल में भी उनको ये लगा था, वर्ल्ड कप में भी उनको ये लगा था, फिर सडनली ऐसा हुआ क्या? दरअसल सोर्सेस की माने तो गौतम गंभीर का इस पर कोई हाथ नहीं है, क्योंकि गौतम गंभीर को फ्री हैंड दिया ही नहीं गया है। आपको ग्रेग चैपल वाला टाइम याद होगा, ग्रेग चैपल को जब बहुत ज्यादा आपने फ्री हैंड दे दिया था तो टीम इंडिया की जो दशा थी वो दुर्दशा में बदल गई थी। इसीलिए कभी भी टीम इंडिया को, टीम इंडिया में जो हेड कोच है उसको इतना फ्री हैंड नहीं दिया जाता। कप्तान जो है वो कोच चुन सकता है, लेकिन कोच कप्तान नहीं चुन सकता। ऐसा ही कुछ पॉलिसी टीम इंडिया की अब तक रही है। इसीलिए ये माना जा रहा है कि गौतम गंभीर का इस पे कोई भी हाथ नहीं था। हाँ, हार्दिक पांड्या को इसलिए नहीं चुना गया क्योंकि उनका टीममेट्स के साथ जो क्लैश होता आया है या जो उनका तिलक वर्मा वाला एपिसोड था, आपको याद होगा आईपीएल 2024 में जब मुंबई इंडियंस हार गई थी एक मैच में, तो उन्होंने पूरा ठीकरा तिलक वर्मा पर फोड़ दिया था। उसके बाद ड्रेसिंग रूम में हार्दिक पांड्या वर्सेस तिलक वर्मा हो गया था। इतनी ज्यादा बात बढ़ गई थी कि मुंबई इंडियंस के जो कोचिंग स्टाफ है उनको भी बीच पे आना पड़ा, यानी उनको भी ड्रेसिंग रूम में उतरना पड़ा और दोनों की लड़ाई को शांत करवाना पड़ा। आप सोचिए, अगर एक खिलाड़ी दूसरे खिलाड़ी से लड़ रहा है तो वो खिलाड़ी कप्तान कैसे बन सकता है? क्योंकि कप्तान का काम तो टीम को पिरो कर रखना है ना, कप्तान का काम तो टीम को संजो कर रखना है। तो इसीलिए लग रहा है कि भाई हार्दिक पांड्या इस तरीके से कप्तानी नहीं कर पाएंगे, इसीलिए सूर्यकुमार यादव का जो नाम है वो सामने आया है। साथ साथ सूर्यकुमार यादव की बात करें तो सूर्यकुमार यादव को भले ही आंकड़ों, मतलब अगर आप स्टैट्स की माने तो इतना ज्यादा अनुभव उनको नहीं है, कप्तानी का अनुभव नहीं है, रिकॉर्ड्स के मामले में हार्दिक पांड्या कई ज्यादा ऊपर है, लेकिन फिर भी लग रहा है कि भाई हार्दिक पांड्या से बेटर सूर्यकुमार यादव हो सकते हैं। लेकिन एक चीज बड़ी अपडेट की है कि सूर्यकुमार यादव को कप्तानी देने में गौतम गंभीर का कोई उस तरीके से हाथ नजर नहीं आ रहा है। अब आप कमेंट्स करके बताइए क्या लग रहा है कि हार्दिक पांड्या के बदले क्या सूर्यकुमार यादव एक अच्छे कप्तान बन सकते हैं या फिर नहीं। साथ साथ क्या गौतम गंभीर इस पूरे श्रीलंका दौरे में टीम इंडिया को अच्छे से संभाल पाएंगे, क्योंकि 27 तारीख से इंडिया और श्रीलंका का टी ट्वेंटी और ओडीआईज वाला जो मैचेस है वो शुरू हो जाएंगे, श्रीलंका दौरा शुरू हो जाएगा। तो क्या लग रहा है इसमें गौतम गंभीर के एक नई सोच के साथ निकल पाएंगे या फिर नहीं? कमेंट्स करके अपनी राय मुझे जरूर दीजिए।
न्यूज नेशन अब व्हाट्सएप पर। खबरों के ताजा अपडेट के लिए न्यूज नेशन के इस क्यूआर कोड को स्कैन करें।